Hey guys, welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों के साथ परवल की ऐसी रेसिपी बताने वाली हूँ मतलब इतनी टेस्टी सब्ज़ी बताने वाली हूँ कि आप तो खाओगे ही, बड़े तो खाएँगे ही, बच्चे भी मांग मांग के खाएँगे, इतनी टेस्टी बताने वाली हूँ ये सब्ज़ी। क्योंकि परवल ऐसी सब्ज़ी है जो मतलब जल्दी पसंद नहीं आती है बच्चों को, बड़ों को भी नहीं पसंद आती जल्दी से तो। तो ये आप ऐसे अगर मेरे तरीके से बनाओगे ना तो सबको बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगेगी। तो ज़रूर ट्राई करना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम रेसिपी। तो सबसे पहले इधर मैं पैन ले लूँगी, उसमें मैं डाल देती हूँ तेल। तेल जब गर्म हो जाएगा तो इधर पहले हम फ्राई कर लेंगे परवल को। परवल को मैं इधर छील के और अच्छे से ऐसे लंबे साइज़ में कट कर ली थी। तो ज़्यादा हमें नहीं छीलना है परवल, आप देख रहे हो मैं ज़्यादा अच्छे से उसका छिलका नहीं निकाली हूँ, बस हल्का हल्का से ऐसे बीच से हम छीले हुए हैं। तो इसको हम हल्का सा ऐसे भून लेंगे। तो ये देखिए भून लिए मतलब फ्राई हो गया है। अब इसको निकाल लेते हैं हम परवल को और इसी तेल में हम आलू को भी फ्राई कर लेंगे। तो ये हम निकाल लेंगे सारा और इसी तेल में हम आलू को भी फ्राई कर लेते। तो आलू को भी हम ऐसे ही लंबे साइज़ में कट कर लिए थे, थोड़ा सा मोटे हैं, ज़्यादा पतले नहीं हैं, मोटे हैं। तो इसको भी फ्राई करने के बाद निकाल लेंगे हम। तो ऐसे आप हल्का सा तेल डाल के ऐसा फ्राई कर लो ना पहले सब्जी को, तो बहुत ही अच्छी लगती है वो सब्जी, मतलब जो टेस्ट होता है ना बहुत ही अच्छा आता है सब्जी वगैरह में। तो ऐसे हम निकाल लेते हैं। आप देख रहे हो बहुत ही अच्छे से फ्राई हो गई है। अब इसी पैन में हम थोड़ा सा तेल डाल देंगे और इसको गर्म होने के बाद इसमें डाल देते हैं जीरा। जीरा राई डाल देंगे, मेथी दाना डाल देंगे और ये अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। अदरक लहसुन मिर्च का पेस्ट डाले हुए हैं। इसको हम थोड़ा सा भून लेंगे। इसको भूनने के बाद इसमें हम डाल देंगे प्याज। तो इधर मैं एक मीडियम साइज का प्याज था वो लेके मैं इसमें भूनूँगी। अब डालने के बाद इसको भून लेंगे हम। तो ये देखिए प्याज हल्का सा गोल्डन हो गया है। इसमें अब हम डालेंगे ड्राई मसाले। तो सबसे पहले इधर मैं डाल दूंगी हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, काश्मीरी लाल मिर्च और इसको मिक्स कर लेते हैं। तो थोड़ा सा हम इधर पानी डाल देंगे जिससे हमारे ड्राई मसाले जले नहीं और बहुत ही अच्छे से हमारा मसाला भुन जाएगा। तो ये देखिए मसाला हमारा भुन रहा है, भुन गया है अच्छे से। अब इसमें डाल देंगे हम टमाटर। तो इधर मैं टमाटर को कट करके डाल रही हूँ, आप इसका प्यूरी भी बना के डाल सकते हो। और इसी में हम डाल देंगे नमक। तो नमक डालने से क्या होता है कि टमाटर हमारे जल्दी से सॉफ्ट होते हैं। थोड़ा सा हम ढक देंगे, उससे क्या होगा कि हमारा जो टमाटर है जल्दी से सॉफ्ट हो जाएगा।
तो ये देखिए, टमाटर सॉफ्ट हो गया है। अब इसमें हम डाल देंगे जो परवल और आलू को फ्राई किए हुए थे, वो डाल देंगे। फ्रेंड <clears throat> don't mind मेरा थोड़ा सा गला ख़राब है तो मेरे को थोड़ा बोलने में प्रॉब्लम हो रहा है। तो फिर इसमें हम परवल और आलू डाल देंगे और उसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मसालों में अच्छे से हम मिक्स करेंगे इसको। और हम फ्राई अच्छे से कर लिए थे परवल, आलू, ज़्यादा हमें टाइम नहीं लगेगा पकाने में, बहुत ही अच्छे से पक जाएगा। तो इसको हम थोड़ा सा ढक देते हैं जिससे जल्दी से ये पक जाए और बस इसको हम मिक्स कर लेंगे। तो आप देख रहे हो कितनी टेस्टी सब्ज़ी दिख रही है हमारी। इसमें आप पानी भी डाल सकते हो, बट मैं इधर अभी ड्राई बना रही हूँ सब्ज़ी। अब इसमें हम डाल देंगे लास्ट में गरम मसाला और इसको मिक्स कर देते हैं गरम मसाला भी। तो आप देख रहे हैं कितनी टेस्टी हमारी सब्ज़ी बनी हुई है। तो बस इसको अब हम निकाल लेंगे एक प्लेट में। तो इसको आप रोटी के साथ, पराठे के साथ, पूड़ी के साथ और चावल के साथ भी खा सकते हो। बहुत ही टेस्टी लगती है सब्ज़ी। जैसे दिख रही है ना, वैसे टेस्ट भी है। अगर आप मेरे तरीके से बनाओगे ना तो बहुत ही अच्छी बनेगी। पूरा जैसे मैं बनाई हूँ, वैसे ही अगर आप रेसिपी बनाओगे मतलब सेम ऐसे ही तो बहुत ही पसंद आएगी आपको। तो अगर मेरा वीडियो थोड़ा सा भी आपको यूज़फुल या अच्छा लगा हो ना तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना अगर फ़र्स्ट टाइम देख रहे हो तो और मेरे वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब ज़रूर करना। Please friend, please please, bye, take care.